Hello students, very warm welcome, कैसे हैं आप तब लोग तो कल J.E. Advance 2024 का result आ रहा है सुबह 10 बजे as per their website I know many of you are anxious पर देखो अच्छा ही जाएगा या result अगर आपने अच्छी मेहनत करी है आप deserving है तो बहुत हाई चांस है कि आप अपने deserving rank लेके ही निकलेंगे and best wishes in advance अच्छा result आएगा जबराने के जरूत नहीं है नाराम से आज रात को काम कंपोज जादा anxiety नहीं रखनी है और मैं बार-बार बोल रहा हूँ अगर नहीं भी होता है कोई भी एक result cannot determine your position, your caliber, your success story अच्छा ये वीडियो में एक और important point जो मैं आप लोगों के साथ discuss करना चाहूँगा आप सब लोगों ने सुना होगा कि भाया NEET के साथ क्या बवाल मचा पड़ा है why NTA is cornered because of NEET 2024 I request each and every JE aspirant to be in support why देखो बहुत सारे बच्चे हमने ये वीडियो बनाई थी NEET के उपर तो बच्चे थोड़ा सा नराज हुए कि सर आपने JE के वक्त तो कुछ नहीं बोला जबकि हमने JE के वक्त भी we were the only ones जिसने टुटर के उपर सबसे पहले काम शुरू करा था और जितने भी टुटर पे टैक्स आपको दिखेंगे वो आप चेक करना मैतनगो की स्क्रीन शॉर्ट हैं इन फैक जो अपील कोर्ट में जिस लॉयर में तक करी थी उन तक ने मैतनगो के जो हमने डिस्क्रिपेंसी बताई थी वही चीजें लेके गए थे बड़ हम लोगों ने आपको उस समय जादा पुश्च क्यों नहीं करा था समझेगा इस बात को वो इसलिए क्योंकि हमारे पास लीगली कोई प्रूफ नहीं है आप सिरफ ये बोलें सर एक पेपर से बहुत जादा टॉपर आ गए आ सकते हैं कोट के पास आप सामने जज की तरह सोचना शुरू करिये थोड़ा क्या प्रूफ है भई इसके लिए क्या सी भी इंक्वारिया बिठा देंगे या लोग मर रहे हैं हमारे देश में तब इंक्वारिया नहीं होती है इतने छोटी सी बात के लिए आपको लगता है कुछ होता given that आपका pre-board था फिर आपका April अटेंड था तो हम नहीं चाहते थे कोई भी बच्चा अपना time वहां waste करे प्लस उससे भी ज़्यादा जरूरी बात मैं आप अगर हमारा tweet देखेंगे हमने tweet में एक चीज के ओपर cornering करने की कोशिश करे थी क्या cornering NTA ने बोला था हम अपनी division equal करते हैं हर session में जबकि वो flawed दिख रही थी क्यों क्योंकि हर बच्चा जो report कर रहा था वो कह रहा था 27 January में almost 30% बच्चा बैटा है legal case कर सकते थे कि आपने जब ब्रोशर में लिखा था कि हम एक proportional level में बच्चों को बैठाएंगे यह disproportionate amount एक session में क्यों बैठा यह एक legal valid point है अब की बार क्या अगलती हुई है and why need is creating so much हंगामा अरे भया 718 719 नमबर दिये हैं है ना कमाल की बात फिर grace marking उन्होंने accept करी है 718 719 नमबर NTA ने accept कराएगी हमने दिये हमारे JEE में ऐसा नहीं हुआता अगर हुआ होता मानिये यकीन करिये मैं नहीं हर बंदा court पे दस्तक दे रहा हुता हमारे बार legal proof नहीं है बच्चों अभी भी बहुत सारे बच्चे नहीं समझेंगे इस बात को बड मेरा अब एक अनुरोद एक आपसे request है specially 2025 and 26 aspirant और 2024 यार इतना selfish मत बनो कि मेरा तो खाम खराब होई क्या रहा selfish wrong word है आप लोग के साथ होता है यार बुरा हमें बुरा feel नहीं होता है हमें पता है किसी बच्चे के 220-225 नंबर है और वो सोच रहा है sir I am in top 1000, top 2000 रहेंगा ही 10,000 बुरा लगता है यार बहुत बुरा लगता है हम भी पढ़ा रहे हैं हमें भी पता है हम किस बच्चे से क्या expect कर रहे हैं तो अगर आप चाहते हो कि ये चीजे ना हो वी गाइज आर अभी कहना माहौल गरम है NTA is cornered तो अभी हमारे पास मुका है कि हम JEE वाले भी अपने सवाल पूछ डालें तो हम लोग एक drafting कर रहे हैं RTI की RTI नहीं तो अगर जादा बड़ा base बन गया और किसी lawyer ने हमें support करा तो PIL तक करेंगे कुछ चुनिंदा मुद्दों पे जिस पे आप मुझे comment में बताइए और क्या भरना चाहिए हमें युकि legally थोड़ा सोचे करिएगा पहला point इस साल बहुत सारे need के बच्चों ने JEE का paper दिया January में for practicing physics and chemistry क्योंकि स्लेबस पहली बार change हुआ था same शायद बच्चों ने एप्रिल में भी दिया उसकी वरे से बहुत सारे बच्चों की percentile हिली क्यों हिली आप जो 2025 वालें से धन से सुनियेगा because you have 3 hour paper and if you devote all the 3 hour to physics and chemistry your chances that you will get 200 180, 160 gets higher out of 300 but if the same student starts devoting time to all 3 subjects कहिक ये बार उस time की चकरी में वो शायद result नहीं बना पाता है better तो एक huge discrepancy हुई कि यार बहुत सारे बच्चे एकदम से 180 या 170 score पे पहुँझे क्योंकि physics का standard बहुत नीचे गिरा दिया paper में एक तो पहली बात जिसकी वज़े से एक biology का student भी जिनकी physics उतनी strong नहीं होती है as compared to an IITJS print वो भी paper फोड़ के आ गया तो जो बच्चे ज़्यादा तर math पे time spent कर रहे थे वो actual negation में चले गए अब compare करते हैं इसी चीज को NEET के exam से NEET का exam 720 number का होता है कभी आपने सोचा वो 360 या 300 number का क्यों नहीं होता भई क्यों क्यों क्योंकि वहाँ पर biology की weightage double होती है 360 biology होती है 180 180 chemistry होती है अरे भई जब bio को आपने इतनी importance दी है तो आप maths को engineering वालों के लिए इतनी importance क्यों नहीं देते जिससे यह जो cross हुआ है इस बार कि भई या bio वालों ने paper दिया वो शायद एक बात ये भी है सोचने की बहुत सारे पड़े लिखे लोग हमें ये बोलेंगे कि यार वो तो लेंगे नहीं ना admission and percentile will take care of it but do you understand the mental damage एक harassment होती है जब January का result आता है न कि भाई साब 180 नंबर पे जहां हम बोलते थे 99 percentile आती है वो उस पे इस बार बच्चे को 96 percentile भी नहीं मिली है that's mental harassment and मैं आप लोगों के बिलकुल साथ हूँ यहार मैं जानता हूँ बहुत सारे बच्चों ने जैनवरी के बाद हिम्मत छोड़ दी थी कि हमसे कुछ होगा they were that demotivated तो अगर मैं practical होके बात करूँ मैं पहली एक RTI इस पे या suggestion corner करना चाहता हूँ कि अगर आप इसको रोकना चाहते हैं हम एक engineering community को बचाना चाहते हैं मुझे यह लगता और मेरा यह opinion है मैं आपसे समझना चाहूँगा मुझे comment में support करना against जाना वो आपके उपर है मुझे लगता है इसको रोकने का एक ही तरीका है कि आप भी math की weightage डबल करें जिससे जो बच्चे literally math के लिए preparation करें और math ही एक ऐसा subject बचा है J means में जो अभी tough है physics chemistry अभी भी tricky हो सकते हैं पर अभी भी बहुत असान है आपको ये कैसी लगा सुझाव मुझे जरूर बताइएगा पेपर को यार बराबरी पे रखना है NEET में तो आपने 2x weightage कर दी है बायो की तो J में भी तो कर सकते हैं न क्या मेरी सोच सही है आप मुझे बताएंगे दूसरा मुद्धा जो मुझे लगता है जो हमें बहुत clarity से अभी पूछ लेना चाहिए अब जैसे हम भी पढ़ा रहे हैं बच्चों को तो अब एक doubt आता है सर हम लोग ये chapter पढ़ हैं या ना पढ़ हैं 2025 वालों के लिए सर ये advance के syllabus में तो है J main के syllabus में नहीं है अरे भाई आप clarity क्यों नहीं दे रहते हैं कि इस साल हमें क्या prepare करना है अगर आप J advance में पूछेंगे तो हटाने का sense था क्या why you have deleted that chapter because every student inevitably will be studying that को advance का exam एक साल बात तो नहीं हो रहा कि उस chapter को J mains means कि eligibility के बाद बच्चा prepare करेगा कि हाँ उसकी देड़ लाग के या दही लाग के अंदर rank आ गई है तो आप और कितना समय लेंगे अब तो पहले दिन से informed होना चाहिए that what will be the new syllabus whether you have to do it or you have to omit it तीसरा अच्छा इस पर भी मुझे comment बता दीजेगा ठीक आपको क्या लगता है सही बात है या गलत बात है तीसरा अरे भाई आप अगर deleted portion से इस साल जैसे कि system of linear equation determinant में topic है हटा दिया गया पर भर भर के सवाल आए तो नो shifts में जैनवरी session में भी April session में भी आप सोच लो जल्द बाजी करने की क्या जरू होता आप डाल दीजिए हम एक topic और पढ़ने में मारा कुछ नहीं जाएगा हम वैसे भी जो आपका पहले बड़ा syllabus था वो पढ़ ही रहे थे आपने अगर ये सोच के करा था कि हमारे उपर pressure कम हो जाता है प्रेशर कम नहीं होता है प्रेशर बढ़ जाता है जब आप आधे session में suddenly labels change कर देते हैं बच्चे को problem पढ़ाई से जादा उसमें uncertainty की वज़े से होती है जब आप बीच में ही कुछ ना कुछ बदलाव कर देते हैं तब बच्चा confused होता है time waste करता है दस जगह पूछता है क्या करना चाहिए कितना करना चाहिए वो बचा लीजे ना time बच्चे का तो मुझे अभी तीन ये point जेई के perspective से लगता है जो हमें as a community पूछना चाहिए आपके comment के basis पे हम एक google form भरेंगे after this जो उसको हम add करेंगे आज अभी google form नहीं पूछ रहा हूँ बढ़ आपके comments को read करेंगे देखेंगे क्या हमारी जो सोच है वो आपके साथ sync होती है यह सरफ हमारा यह opinion है opinion देने में क्या जाता है सबका मन कर सकता है कुछ भी बोलने का बट हमें लगता है अगर आप support देंगे तो हम आपके हर उस teach को एक google form की consent form बनाएंगे और उसको petition में file करेंगे कि भई बच्चों को यह लगा यह गलत हुआ था this system should be improved प्लस अभी बहुत सारी ऐसी बाते हैं जैसे कि result का अपने दिन पे नहीं आना delay होना रात को दो बजे रिजल्ट देना बच्चों को anxious रखना आप इतना बड़ा exam करते हैं free में नहीं करते हैं आप पैसे लेते हैं बच्चे से पूरे पूरे पैसे ले जाते हैं तो at least be punctual beyond time otherwise there is no point of creating a body which can conduct the exam क्यों इतनी बड़ी बड़ी बनाई है कि वो सारी पेपर लेगा वो नीट का भी जेई का भी वो दुनिया में जितने इंडिया में पेपर होना उसके सब बड़ी एक ही है अगर आपसे नहीं हैंडल हो रहा आप बड़ी इसको differentiate करिए क्यों इतनी बड़ी बड़ी बनाने है कि इसके उपर बहुत कम लोग हैं वो कहते हैं थी हम तो बहुत pressure में इतना काम होता है तो भाई आप बड़े कर दीजे ना वैसी देश में बहुत जादा unemployment है और लोगों को employ कर लीजे अगर आपको लगता है आपके पार लोग नहीं है तो मुद्दे तो बहुत हैं but let's stick to the point क्योंकि अगर मैं भठकूंगा दिशाहीन हो जाओंगा तो court हमसे ही पूछ लेगा यार तुम बालक हो बालक रहो हमें मत बताओ देश को कैसे govern करना है हम उस मुद्दे पे नहीं घुसना चाहते है let's to the point एक genuine बात रखते हैं जिसमें हर कोई हमें support तो करे need में bioq2x weightage chapter बहुत जादा नहीं है अब chapter लिस्ट उड़ा के देखो ऐसा नहीं है कि biology में अगर हम बात करें बातनी जूलोजी की तो बातनी में 32 chapter नहीं जूलोजी में 32 chapter 11th और 12th में लाके नहीं है नहीं है इसा तो वह हम बातनी और जूलोजी है अरे भाई हमारे पास यहां calculus और algebra है यह अतनी बड़ी बड़ी है ना हम भी तो ऐसे division कर सकते हैं but having said that again मैं बूलता हूँ यह मेरा opinion जो मुझे लगता है जहां पर इस साल बच्चों को बहुत जादा घटा हुआ वो यही था कि जब 24 लाग बच्चे in medical के आए तो for a mock scenario drill practice वो सारे के सारे January के exam में बैड़ थे और जब आप 3 घंटे सर्फ दो सब्जेक को दोगे जिसका level इतना खराब है तो यार क्या ही कहना एक हनुरो तो ये भी कर सकते हैं कि भाईया थोड़ा सा paper का जरूर level physics और physics में especially बिल्कुल याद 2019 जैसा तो लेके आईए इतना भी मत गिराईए कि जहां हम prepare करते हैं एडवांस के लिए इतना हाई आप J means में इतना लाते हैं बट अगें इसमें हमारी कोई saying नहीं है क्यों यार ये तो paper setter बनाने वालों का काम है हम इसमें नहीं गुसते फिर से ये हो क्या हो गया deviation from what we were trying to achieve let's stick to the point जो मैंने तीन point बताए math key weightage जिसे हम need के parallel ही बात कर पाएं ठीक है तूसरा अगर हम सोचना चाहें तो भाया syllabus पहले क्यों नहीं बता देते हैं आप और clarity on कि अगर removed है तो removed है नहीं है तो नहीं पूछेंगे सवाल मुझे comment box में इन तीन मुद्दों के उपर जरूर support चाहिए आपका करा था आपको बचाया था ये target था अब हमारे पास मौका है हम अपना पक्ष आगे रख सकते हैं और NTA को इस बात के लिए मजबूर कर सकते हैं कि इसके लिए भी काम करा जाए अभी महौल गरम है हतोड़ा मार दीते जैसे काहवत बोला जाता है उन्होंने की गलती पकड़ी गई है हमारे केस में कोई गलती थी नहीं थी नहीं का मतलब प्रूवन गलती नहीं थी गलती तो बहुत अभी भी है यार हमें भी पता है questions गलत है अभी भी in fact we can add that point as well कि यार question गलत होते हैं उनके answer की भी chain नहीं होती है कितना time waste होता है एक गलत question के उपर काम करने में plus और वो हर बच्चे के लिए उसका time अलग होता है देखो ऐसे हम बात करेंगे न अंगिनद points है but वो point बात करते हैं जहां पर अभी मुझे लगता है मामले पे काम करा जा सकता है तो let me know in the comment section and best wishes for the J.E.A. advance result हमें लगता है आप फोड़ के आए है पेपर result भी बढ़िया आएगा best wishes have a glorious year ahead bye bye